तो साथियों हम आ गए हैं लेकर आपके लिए बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही जबरदस्त कंटेंट, दृष्टि IAS का टेस्ट सीरीज। साथियों इसकी जितनी तारीफ करें उतना कम है। ये दृष्टि IAS का टेस्ट सीरीज है जो आपके आने वाले एग्जाम UPPCS prelims 2024 के लिए रामबाण है। यह साथियों शुद्ध रूप से हिस्ट्री मॉडर्न इंडिया से संबंधित है, जो आपके एग्जाम में बहुत बड़ा रोल निभाता है। आप UPPCS में या RO/ARO में जो प्रश्न पूछे जाते हैं आप देख लेना साथियों, एक औसत में 25 क्वेश्चन हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से, जो हिस्ट्री से संबंधित होते हैं। तो साथियों मॉडर्न इंडिया का बहुत बड़ा वेटेज होता है हिस्ट्री में। तो आपको मैं बता दूं साथियों, यह रामबाण आपके लिए क्यों है, बहुत ही महत्वपूर्ण टेस्ट सीरीज है ये। इसमें साथियों 150 प्रश्नों की हमारी ये टेस्ट सीरीज है और इस 150 प्रश्नों की टेस्ट सीरीज में साथियों इसमें हमने ऐसे प्रश्न देखा है जो दृष्टि IAS हमारा बनाया हुआ नहीं है, यह बहुत ही विश्वसनीय भरोसेमंद संस्था दृष्टि IAS का ये कंटेंट है। और इस 150 प्रश्नों के टेस्ट सीरीज में साथियों ऐसे प्रश्न हैं जो UPPCS के एग्जाम में कई बार रिपीट हुए हैं वो प्रश्न है, जो RO/ARO के एग्जाम में कई बार रिपीट हुए हैं वो प्रश्न है, जो बिहार पीसीएस के एग्जाम में कई बार रिपीट हुए हैं वो प्रश्न है। और साथियों इसके साथ ही कुछ नए प्रश्न बनाए गए हैं, इन्हीं जो आए हुए प्रश्न हैं इन्हीं के आधार पर कुछ नए प्रश्न बनाए गए हैं जिन्हें हम संभावित प्रश्न कहते हैं, जिनके आने की संभावना अधिक से अधिक रहेगी आपके 2024 के प्रीलिम्स में। तो साथियों बहुत बेहतरीन होगा। इसका आपको अगर पीडीएफ चाहिए साथियों, पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन लिंक में मैं अपने टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा, तो उसी में जाकर आप लोग टेलीग्राम पर मैसेज कर देंगे तो इसका आपको पीडीएफ भी आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा आंसर सहित। तो आप लोग जो है पीडीएफ से भी अपना रिवीजन कर लीजिएगा साथियों। मैं चीजों को एक एक करके बहुत ही बेहतरीन से आपको बताने का प्रयास करूंगा। यहाँ पर आप बहुत सारा साथियों फैक्ट सीखेंगे, बहुत सारा आप यहाँ पर फैक्ट सीखेंगे, बहुत सारा कंसेप्ट सीखेंगे। यही फैक्ट कंसेप्ट जब ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस के माध्यम से आप सॉल्व किए रहेंगे, आप कितना भी पढ़ लें, अगर आप प्रैक्टिस नहीं किए हैं एक बेहतरीन संस्था का कंटेंट का, तो आप यकीन मानिए साथियों एग्जाम हॉल में आप जो है आपका कॉन्फिडेंस लो हो जाएगा, आप आता हुआ प्रश्न को गलत करके आएंगे। यही होता है एक बेहतरीन एक्सरसाइज से कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल अच्छा होता है, एग्जाम हॉल में आप दुविधा वाला प्रश्न भी सही करके आओगे। तो ये होती है ताकत। साथियों बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, आप हमारा सपोर्ट करें, वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए हैं तो उसको साथियों सब्सक्राइब कर दीजिए करिए, क्योंकि साथियों इससे आपका कुछ जाएगा नहीं और उसके बदले हमें बहुत सारा कुछ चीज मिल जाती है। हमारा एक तरफ बहुत बड़ा हिम्मत बढ़ जाएगी, जुनून बढ़ जाएगा, काम करने का हमारा तरीका बदल जाएगा। तो यही होती है एक नया आदमी आप ही के जैसा कोई इस तरह से स्ट्रगल कर रहा है तो उसको कम से कम थोड़ा सपोर्ट करें, जिससे हमारा मनोबल बढ़े, आत्मविश्वास बढ़े साथियों। तो चलते हैं हम लोग पहले प्रश्न पर, देखते हैं क्या है। देखते हैं पहला प्रश्न बहुत ही लाजवाब प्रश्न है, बहुत सारे एग्जाम में ऐसा प्रश्न पूछा गया है। इलाहाबाद संधि के संदर्भ में है। इलाहाबाद संधि के संदर्भ में आपको दो कथन दे दिया गया है।
इन्हीं दोनों कथनों को अच्छे से पढ़कर आपको सही उत्तर देना है। तो ध्यान रखिए, ये सही उत्तर की बात कर रहा है, गलत उत्तर की नहीं। तो साथियों, इलाहाबाद की संधि आप लोग मालूम दो संधि हुई थी सत्रह में, जब अंग्रेजों ने बक्सर का युद्ध जो है सत्रह में बक्सर का युद्ध जीता, उसके बाद फिर क्लाइव आता है सत्रह में, तो वही दो संधि करता है, एक अवध के नवाब शुजाउद्दौला के साथ और एक शाह आलम द्वितीय के सम्राट, मुगल सम्राट। तो पहला में क्या होता है साथियों, इलाहाबाद और कड़ा को अवध के नवाब शुजाउद्दौला से लेकर शाह आलम द्वितीय को दे दिया जाता है। और ये भी बात सही है। दूसरा क्या है, शाह आलम द्वितीय ने युद्ध के खर्चे की भरपाई के लिए, यानी जो युद्ध लड़ा था बक्सर का युद्ध, उसमें अंग्रेजों ने कहा कि हमारा बहुत नुकसान हुआ है, इसके लिए बंगाल, बिहार और की दीवानी, मतलब जो राजस्व वसूली का अधिकार जो है बंगाल बिहार की, वो अंग्रेजों को दे दिया। तो यही दोनों बातें सही है यहाँ पर, तो यहाँ का उत्तर सी हो जाएगा। बहुत अच्छा। तो साथियों हम लोग देखते हैं दूसरा प्रश्न, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है ये। ये आपको चार घटनाओं के नाम दिया गया है, इन्हीं घटनाओं का आपको क्रम याद करके जो भी सेट में बन रहा है सही सेट में आपको बता देना है। बहुत लाजवाब साथियों, उसके वर्ष में बताना है। तो इन घटनाओं को क्रम में सजाने के लिए कोई भी घटना का अगर क्रम पूछ लेता है तो उसका हमें डेट थोड़ा सा पता होना चाहिए, सभी न पता हो लेकिन कम से कम दो तीन तो पता होना चाहिए। तो देखें हम लोग, कारखाना अधिनियम साथियों उन्नीस सौ सैंतालीस में आया था, बहुत अच्छा। शारदा अधिनियम आया था साथियों लड़कों लड़कियों की शादी की उम्र तय करने के लिए, तो उन्नीस सौ उनतीस में अंग्रेज लेकर आए थे, लड़कियों की चौदह लड़कों का अठारह। और दहेज प्रथा अधिनियम जो था ये उन्नीस सौ इकसठ में आया था ये। और विशेष विवाह अधिनियम जो है यह उन्नीस सौ चौवन में आया था। तो सारी घटनाओं को मैं आपको बता दिया। अब आप लोग सोचिए सबसे पहले कौन सी घटना आई रही होगी, सबसे पहले यहाँ पर कौन सी घटना आई रही होगी। तो यहाँ पर जो उन्नीस सौ उनतीस है, मैं शायद चौबीस लिख दिया हूं, तो उन्नीस सौ उनतीस। तो सोचिए सबसे पहले कौन सी घटना यहाँ आई होगी, यही शारदा अधिनियम वाला जो नंबर दो पर है। तो नंबर दो यानी पहले रहना चाहिए क्योंकि यही सबसे पहले है। और सबसे अंतिम में देख लो क्या है, सबसे अंतिम में ये दहेज वाला तीसरा, यानी सबसे पहले दो रहना चाहिए और सबसे अंत में तीन रहना चाहिए। तो उत्तर आपको यहाँ ऐसा कंडीशन दो जगह दिया है, आपको फंसा दिया, तो ये क्लियर हो गया कि ये उत्तर नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, इन्हीं दोनों में से कोई है। तो आपको थोड़ा सा एक स्टेप और जाना पड़ेगा। तो ये जो है आपको शारदा वाला पहले हो गया, इसके बाद की घटना क्या है, कारखाना अधिनियम एक वाला हो जाएगा, तो ये हो जाएगा उत्तर आपका, उत्तर बी हो जाएगा। बहुत अच्छा। आगे देखते हैं हम लोग तीसरे वाले में।
तो तीसरे वाले में साथियों क्या है, निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश अधिकारी ने बिहार में उन्नीस सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाया था? तो सबसे पहले हमें यह जानना होगा साथियों, जो अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई स्वतंत्रता संग्राम हुआ था तो उस समय अलग-अलग क्षेत्रों का नेतृत्व अलग-अलग नेता लोग कर रहे थे, तो उनको अलग-अलग जो है ब्रिटिश अधिकारी ने दबा दिया था। जैसे झांसी की रानी झांसी में कर रही थी तो वहां ह्यूरोज ने दबा दिया था। तो इसी तरह से साथियों बिहार के एक आरा के पास कुंवर सिंह, कौन थे? कुंवर सिंह थे। तो वही कुंवर सिंह को जो है यही दबाने गया था विलियम टेलर। तो विकल्प नंबर डी हो जाएगा, विलियम टेलर ने दबाया था बिहार का विद्रोह, आरा के आसपास हुआ था। तो साथियों हम लोग देखते हैं चौथा क्वेश्चन, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही लाजवाब प्रश्न है ये। ये साथियों आपको मिलाने वाला प्रश्न है, सूची एक सूची दो। हालांकि यहाँ पर केवल सूची एक दिया है, मिसप्रिंट हो गया है, अगला इसका अगले पेज पर चला गया है। तो एक तरफ हमें जो है कुछ घटनाएं दिया है और दूसरी तरफ यहाँ वायसराय दिया है, वायसराय। तो यही वायसराय कौन है, किस, किस घटना से संबंधित कौन वायसराय है, यही हमको मिलाना है। तो हमें मालूम है साथियों इल्बर्ट बिल विवाद से संबंधित ये लॉर्ड रिपन है, लॉर्ड रिपन। इल्बर्ट बिल विवाद क्या है आप लोगों को मालूम है, ये लॉर्ड रिपन इसे लेकर आया था, कह रहा था कि अब जो है भारतीय जज यूरोपीय लोगों को भी सुनवाई कर सकते हैं, जिसके कारण यूरोप लोगों ने बहुत ज्यादा विरोध किया, कहा कि ये भारतीय हमारा न्याय करेंगे। तो ये था। और काकोरी षड्यंत्र कांड जो 1925 में हुआ था, ट्रेन लूटने वाली, तो ये साथियों इस समय कौन रहा, लॉर्ड रीडिंग था वायसराय, लॉर्ड रीडिंग था। और लखनऊ समझौता जो साथियों हुआ था वो चेम्सफोर्ड के शासनकाल में हुआ था, चेम्सफोर्ड के शासनकाल में, चेम्सफोर्ड के शासनकाल में। और प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस आपको मालूम है वेवेल के समय हुआ था, वेवेल जो था। तो ये सारी चीजें मैं आपको मिला दिया हूं। अब आप लोग देख लीजिएगा अगले पेज पर आपका कौन सा उत्तर बन रहा है। तो यहाँ पर है, ये देखिए, तो यहाँ पर शायद आपका ये जो बन रहा है ये ए वाला बन रहा है, देख लीजिए एक बार, हम मिला दिए हैं। आगे देखते हैं हम लोग पांचवे में, देखें पांचवे वाले में आपसे क्या करा है, निम्नलिखित में से कौन वाइकोम सत्याग्रह से संबंधित है। तो वाइकोम सत्याग्रह साथियों केरल में हुआ था। ये छुआछूत के खिलाफ मंदिर प्रवेश में नहीं जाने दिया जाता था दलितों को, सड़क पर चलने नहीं दिया जाता था, तो इन सभी के खिलाफ ये केलप्पन ने छेड़ा था केरल में। विकल्प नंबर सी हो जाएगा, पांचवे का सी हो गया। बहुत अच्छा, आगे चलते हैं हम लोग।
ये छठवें में देखते हैं हम लोग, छठवें में क्या है। तो साथियों छठवें वाले में बहुत अच्छा प्रश्न है, इसमें भी दिया है, देखते हैं हम लोग। हर एक प्रश्न साथियों बहुत ही जान है प्रश्नों में, थोड़ा सा आप सीरियस होंगे तो बहुत सारी चीज सीखेंगे हमसे। तो देखें क्या है, छठवें में कह रहा है कथन वाला सवाल है। ये सवाल R O A R O UP PCS में बहुत पूछा जाता है, कथन और कारण वाले सवाल। तो कथन में क्या कह रहा है कि डच और अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी, डच और अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी दोनों मसूलीपट्टनम शहर को नियंत्रित करने के प्रयास किए थे। यस साथियों, दोनों के दोनों मसूलीपट्टनम शहर को नियंत्रित करने के प्रयास किए थे, क्योंकि मसूलीपट्टनम ये जो है, जैसे ये भारत हो गया तो ये आंध्र प्रदेश के पूर्वी तट पर है, यहाँ बंदरगाह की दृष्टि से बहुत, व्यापार की दृष्टि से बहुत अच्छा था। अब कारण क्या लिखा है कि क्यों वो लोग नियंत्रित करना चाहते थे, क्योंकि सत्रहवीं शताब्दी में पश्चिमी तट पर सबसे महत्वपूर्ण बंदरगाह था। साथियों सत्रहवीं शताब्दी में महत्वपूर्ण बंदरगाह था, लेकिन पश्चिमी तट पर नहीं साथियों, यह पूर्वी तट पर था। मैंने बता दिया ना अभी आपको, ये पूर्वी तट, ये तो पूरब हो गया ना, ईस्ट, पश्चिमी तो यह है, तो इसलिए यह गलत हो गया आपका कथन सही है, कारण आपका गलत है। तो यहाँ पर आपका विकल्प नंबर जो उत्तर होना चाहिए ये हो जाएगा ए वाला, सी हो जाएगा। ए सत्य है, आर गलत है। बहुत अच्छा, आगे देखते हैं हम लोग सातवें में। तो सातवें में साथियों आपसे पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में या कार्यकाल से संबंधित नहीं है। तो साथियों लॉर्ड कर्जन आप लोग जानते हैं वही जो बंगाल विभाजन किया था, कौन किया था, सत्रह सौ ये सॉरी अठारह सौ उन्यानवे में ये भारत आता है, अठारह अठारह सौ उन्यानवे से उन्नीस सौ पांच तक ये रहता है और उन्नीस सौ पांच में ये हिंदू मुस्लिम की आग देने के लिए बंगाल विभाजन कर देता है सांप्रदायिकता के आधार पर। तो इसका काम क्या क्या है आपसे लेकिन पूछ रहा है, ध्यान देना है आपको। कह रहा है कि लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल से संबंधित नहीं है, तो बंगाल विभाजन तो है, ये बंगाल विभाजन है, भारतीय लोक सेवा मंडल का गठन भी किया था, अकाल आयोग का भी गठन किया था, ये तीनों जो है लॉर्ड कर्जन से संबंधित है। यही डी वाला जो है साथियों, आपको जब पहले क्लियर हो गया कि ये तीनों लॉर्ड कर्जन से है तो आपको चौथा पता रहे या न रहे तो आप इसे आंख मूंद कर ठोंक देना, हाँ यही उत्तर होगा। ये हंटर आयोग जो था साथियों, ये प्राइमरी शिक्षा के सुधार के लिए आया था, ये अठारह सौ बयासी में आया था, अठारह सौ बयासी में आया था, ये इसको याद रखिएगा। तो इसलिए यह हंटर से सही ये तो नहीं है, क्योंकि कर्जन का कार्यकाल तो इतना था और ये आया था अठारह सौ बयासी में, तो ये नहीं होगा। आगे चलते हम लोग देखते हैं आठवें में साथियों क्या है। आठवें में साथियों आपसे क्या पूछ रहे हैं देखते हैं हम लोग।
क्या है, कह रहे हैं लाला लाजपत राय से संबंधित कुछ कथन दिए गए हैं आपको। लाला लाजपत राय से संबंधित उस कथन को पढ़कर आप जो है सही उत्तर दे दीजिएगा। तो साथियों आप लोगों को मालूम है लाला लाजपत राय को जो है बहुत सारे नामों से अलग अलग टाइटल्स से उनको जो है नाम से पुकारा जाता है। मतलब जैसे होता है कि पंजाब का शेर हो गया, केसरी हो गया, पंजाब केसरी, पंजाब का शेर, ऐसे बहुत से टाइटल्स इन्हें मतलब कहा गया था। और जो श्वेत कमीशन का विरोध करते समय इनकी मृत्यु हो गई थी और जो है इन्हीं की मृत्यु करने वाले को जो है भगत सिंह ने गोली मारी थी। तो देखें ये क्या कह रहा है लाला लाजपत राय के संदर्भ में, उन्होंने 1921 में सर्वेंट्स ऑफ पीपल सोसाइटी की स्थापना की थी। यह साथियों उन्नीस सौ उन्नीस सौ इक्कीस में लाला लाजपत राय ने सर्वेंट्स ऑफ पीपल सोसाइटी की स्थापना की थी। ये बात बिल्कुल सत्य है, ये बात एकदम सच है। और दूसरा कह रहा है कि उन्होंने स्वराज पार्टी के गठन में भी भाग लिया था। यस साथियों, जब चौरी चौरा कांड के बाद गांधी जी ने अपना सहयोग आंदोलन बंद कर दिया तो मोतीलाल नेहरू, सी आर दास अग्रिम भूमिका में आए और उन्होंने स्वराज पार्टी की स्थापना किया 1923 में। तो इसके कारण उसमें स्थापना में ये लाला लाजपत राय का भी सहयोग रहा स्वराज पार्टी में। तो यही है, विकल्प नंबर दो भी सही है, तो आपका उत्तर सी हो जाएगा, आठवें का सी हो जाएगा। बहुत अच्छा। आगे हम लोग देखें नौवें का। नौवां में साथियों कह रहा है श्रमिक संघ आंदोलन। श्रमिक संघ आंदोलन की शुरुआत से पहले भारत का पहला श्रमिक नेता कौन था? यानी जो श्रमिक संघ आंदोलन नहीं हुआ था उसके पहले तो श्रमिकों की बात कौन उठाता था, श्रमिकों का नेता किसे माना जाता था? तो साथियों यही एनएमएल नारायण मेघाजी लोंगठे। तो विकल्प नंबर ए यही थे जो है। तो आगे चले हम लोग देखते हैं तो क्या है हमारा दसवां प्रश्न। देखें दसवां प्रश्न में हमें क्या कह रहे हैं, जमींदारी प्रथा। जमींदारी प्रथा साथियों जानते हैं, जिसे जो है अस्थाई बंदोबस्त कहा जाता है, जिसे सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस लेकर आता है। जमींदारी व्यवस्था में सारा भूमि का अधिकार जो है स्वामित्व जमींदारों को ही माना जाता है, तो इतना तो आप जानते हैं। तो जमींदारी के संबंध में कौन सी बात सही नहीं है उसे बताना है। तो इसने निश्चित किराए या अधियोग अधिकारों के अधिभोग अधिकारों के प्रावधान के बिना सदस्यों की भूमि अधिकारों को अस्थायी रूप से स्थापित कर दिया था। तो साथियों ये बात जो है तो सही है, लेकिन हमसे गलत पूछा है।
इसने वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा अस्थायी बंदोबस्त के माध्यम से पेश किया गया था। ये भी बात सही है, मैंने जस्ट अभी इसी को बताया था एक्सप्लेनेशन में, ये भी सही है। इस व्यवस्था के अंतर्गत भू राजस्व सीधे किसानों से वसूला जाता था। साथ ही सरासर आपकी आंखों में धूल झोंक रहा है, यही गलत है और यही आपका उत्तर होगा। क्यों गलत है साथियों? यह अंग्रेज सीधा किसानों से नहीं वसूलते थे। अंग्रेज जो है एक अपना एजेंट तैयार कर लिए थे जमींदार के नाम से। यही जमींदार, जमींदार कहते थे जाओ तुम उसे वसूल कर लाओ और तुम हमें दो। यानी किसान जो होता था, किसान जो है जमींदार को देता था और जमींदार आके जो है सरकार को देता था। तो ये मामला था। तो ये वाला आपका गलत हो गया, सी वाला। और तो डी तो सही है, बंगाल, बिहार और उड़ीसा में प्रचलित था, ये भी सही है। तो सी केवल गलत था। आगे देखें हम लोग ग्यारह में, तो ग्यारह में साथियों आपसे क्या पूछ रहे हैं, एक देखिए अखिल भारतीय मजदूर संघ कांग्रेस से संबंधित बहुत ही फेमस है, ये पूछा जाता है, जिसे एटक कहा जाता है, तो all India trade union Congress. तो अखिल भारतीय मजदूर संघ ये जो कांग्रेस का संबंध निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो यही दोनों कथनों को पढ़कर हमें सही उत्तर देना है। तो लाला लाजपत राय एटक के पहले महासचिव के रूप में चुना गया था। तो साथियों आप लोगों को पता होना चाहिए जो एटक की स्थापना हुई थी 31 अक्टूबर 1920 को स्थापना हुई थी। तो लाला लाजपत राय को इसको जो है इसमें उन्हें एक तरह के जो है ये अध्यक्ष चुना गया था, महासचिव नहीं, तो उन्हें अध्यक्ष चुना गया था। तो ये बात जो है आपकी गलत हो गई, ये अध्यक्ष होना चाहिए था, महासचिव नहीं। तो विकल्प नंबर ए आपका गलत हो गया। दूसरे में कांग्रेस वर्ष 1922 के गया अधिवेशन में एटक के गठन का स्वागत किया गया, इसकी सहायता के लिए एक समिति गठित की गई थी। जी ये दोनों बातें सही है, ये दूसर की वाली सही है। तो उत्तर आपका केवल बी हो जाएगा, केवल दूसरा सत्य है। बहुत अच्छा। तो आगे चलते हम लोग देखते हैं क्या है हमारा बारह वाले प्रश्न में साथियों, देखते हैं इसमें क्रम में सजाना है। बहुत ही लाजवाब, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न। ऐसे प्रश्न जो है साथियों RO ARO जैसे एग्जाम में बहुत सारा पूछा जा रहा है दबाकर। तो इसके आपको थोड़ा सा डेट पता होना चाहिए। अभी मैंने इस पर बात किया था, हंटर आयोग जो शिक्षा प्राइमरी शिक्षा में सुधार से संबंधित था, ज्यादातर प्राइमरी में ही सुधार करने से, हालांकि माध्यमिक में भी था ये। तो अठारह सौ बयासी में ये था, आया था, इसका डेट मालूम होना चाहिए। Charles Wood, Charles Wood dispatch जो डलहौजी के शासनकाल में अठारह सौ चौवन में आया था, जिसे शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। और साथियों रेले आयोग कर्जन के शासनकाल में आया था 1902 में। और ये जो है हमारा एक ली आयोग था साथियों, ये ली आयोग जो है ये 1924 में आया था। कब? 1924 में। अब हम तो बड़े आसानी से सजा सकते हैं भाई हमारा कौन उत्तर होगा। तो सबसे पहले यहाँ कौन हुआ होगा, यही चार्ल्स वुड डिस्पैच, ये डलहौजी वाला जो है शिक्षा का मैग्ना कार्टा, यानी दो सबसे पहले होना चाहिए। तो दो यहाँ सबसे पहले है और दो यहाँ सबसे पहले है, इन्हीं दोनों में से कोई उत्तर होगा और ये पहला और चौथा आप काट दीजिए, तो यही दोनों में से उत्तर होगा। और सबसे अंतिम में देख लीजिए कौन है, यानी सबसे पहले हमारा दो होना चाहिए और सबसे अंतिम में यहाँ क्या है, तो सबसे अंतिम में ये चौबीस वाला है, उन्नीस सौ चौबीस, ये ये वाला, तो यानी तीन सबसे अंत में होना चाहिए। तो तीन सबसे अंत में कहाँ है, यहाँ है। तो हम पहला और तीसरा को देखकर हमने उत्तर को पता लगा लिया, हाँ हमारा उत्तर यही होगा। तो ये हमारा बी हो गया। आगे हम लोग देखते हैं हमारा उत्तर जो है, ये प्रश्न तेरह क्या है। तो देखिए साथियों, ये पाबना विद्रोह संबंधित है। तो पाबना विद्रोह किससे संबंधित है साथियों, बहुत ही बढ़िया सवाल है ये। तो ये जमींदारों के उत्पीड़न को लेकर एक जबरन वो लोग लगान वसूली कर रहे थे भूमि संबंधित गरीब किसानों के लिए। तो अठारह सौ उनसठ में तो ये विद्रोह हुआ था, अठारह सौ उनसठ के आसपास ये जमींदारों के विरुद्ध था पाबना विद्रोह। तो ये आपके जो UPPCS का एग्जाम है तो उसमें मोपला विद्रोह पूछा था, उसी के आधार पर इस प्रश्न को बना दिया गया है। आगे देखें हम लोग, देखें चौदह में क्या पूछ रहे हैं, यूपी किसान सभा का गठन, यूपी किसान सभा का गठन कब किया गया था साथियों, बहुत अच्छा प्रश्न है ये, आपके यूपी स्पेशल से भी आप इसे कह सकते हैं। तो 1918 में यूपी किसान सभा का ये आयोजन किया गया था। इंद्र नारायण द्विवेदी, गौरी शंकर मिश्र जैसे मदन मोहन मालवीय, इन सब मिलकर ये लखनऊ में किए थे। कहाँ किए थे ये भी पूछा जाता है, लखनऊ में, तो याद रखिएगा अपना ये वाला। आगे देखते हैं हम लोग, तो साथियों इसमें दिया है वारेन हेस्टिंग जो बंगाल में मदरसा की स्थापना किए थे कलकत्ता में। तो वारेन हेस्टिंग निम्नलिखित में से कलकत्ता मदरसा की स्थापना की थी, तो मतलब किस उद्देश्य से किया था, क्यों किया था। तो साथियों सही कहें तो देखिए सत्रह सौ इक्यासी में, सत्रह सौ इक्यासी में ये मदरसा की स्थापना किए मुस्लिम कानूनों और उनसे विषयों से संबंधित जानकारी प्राप्त करने के लिए और कुछ मुसलमानों को शिक्षित कर सके जिससे वो हमारा एजेंट बन सके। इसी के आधार पर इसके जस्ट दस साल बाद, तो इसके दस साल बाद जो है, ये क्या आ गया साथियों, हट नहीं रहा। मैं बता रहा था कि ये सत्रह सौ इक्यासी में ये वारेन हेस्टिंग ने मदरसे की स्थापना किया था। फिर इसके दस साल बाद जो है सत्रह सौ इक्यानवे में हिंदू कानून और उससे संबंधित जानकारी इकट्ठा दर्शन के बारे में पता करने के लिए यह हिंदू कॉलेज की स्थापना किया गया बनारस में। तो यही कह रहा है वो किस उद्देश्य से किया था ये आपको बताना है। तो दरबार में ब्रिटिश प्रशासन की सहायता मैंने बताया ना, अपने एजेंट तैयार करने के लिए। यदि कोई भी भाई भारतीय अगर शिक्षित नहीं होगा तो हम उसको अपनी बातों को कैसे समझाएंगे? जनता तो अनपढ़ है, कुछ हमें ऐसे पढ़े लिखे चाहिए जो मानसिक रूप से हमारी बात को समझ सकें, हमारी बात को समझ सकेंगे तो अपने लोगों को अच्छे से समझा सकेंगे। तो इसीलिए वो लोग कॉलेज यूनिवर्सिटी की स्थापना करने का उनका उद्देश्य यही था। आगे हम लोग देखते हैं सोलह में क्या है। तो सोलह में आपसे पूछ रहे हैं साथियों, सांप्रदायिक पंचाट से संबंधित प्रश्न दिया है। क्या लाजवाब प्रश्न है। 1932 में अंबेडकर और गांधी जी के बीच जो झगड़ा हुआ था, अंबेडकर जी ने जो दलितों के लिए पृथक निर्वाचन पद्धति मांग रहे थे जैसे मुसलमानों का था, तो गांधी जी उस समय यरवदा जेल में थे, वहीं अनशन कर दिए। बाद में जो है पूना पैक्ट के माध्यम से 1932 में 1932 में जो है गांधी जी और अंबेडकर जी के बीच समझौता हुआ। इस समझौते को पूना पैक्ट के नाम से जाना जाता है। तो ये है, मैं थोड़ा सा बता दिया इसके बारे में। तो सत्य क्या है इसमें ये बताना है दोनों कथनों को पढ़कर और सही उत्तर देना है। यह लेथियन यह लोथियन समिति के सिफारिशों पर आधारित था। तो साथियों यह लोथियन समिति के सिफारिश सिफारिश पर आधारित था। यस यस, सांप्रदायिक पंचाट कभी भी पूछे किस समिति के आधार पर था, तो लोथियन समिति के। और सभी प्रांतों में महिलाओं के लिए 33% आरक्षित की गई। नहीं साथियों, महिलाओं के लिए बात नहीं थी, ऑल ओवर दलितों के लिए बात थी। तो यहाँ पर जो है दलितों के लिए जो है अलग से निर्वाचन तो नहीं दिया गया, लेकिन कुल 78 सीटें रिजर्व की गई जो है एक्स्ट्रा। तो ये हुआ था। तो विकल्प नंबर केवल आपका यहाँ पर बी सही होगा, मतलब ए सही होगा, क्योंकि बी तो गलत हो गया, क्योंकि यह महिलाओं से संबंधित यहाँ कोई आरक्षण नहीं था। तो ए केवल सही है, आपका उत्तर ए हो जाएगा। आगे देखते हैं हम लोग सत्रह में। तो साथियों नटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? तो साथियों गांधी जी ने अफ्रीका में किया था। वो जो वहां पर भेदभाव जैसी वो सब समस्याएं चल रही थी अफ्रीका में, तो उसे महात्मा गांधी जी ने अठारह सौ पंचानवे में अठारह सौ पंचानवे में इंडियन मतलब नेटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना की थी गांधी जी ने अफ्रीका में। वो जो भारतीयों के साथ भेदभाव हो रहा था उससे लड़ने के लिए एक संगठन बनाए थे। आगे देखते हैं हम लोग। तो देखें हम लोग यहाँ पर क्या दिए हैं। यहाँ पर विभिन्न विद्वानों द्वारा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के वर्णन के संदर्भ में, आप लोगों को मालूम है अठारह सौ सत्तावन जो विद्रोह हुआ था, अलग अलग विद्वान लोग इसको अलग अलग तरह की संज्ञा दे रहे थे। कोई कह रहे थे कि ये ये हिंदू मुसलमानों का षड्यंत्र था, कोई कह रहा था ईसाइयों के बीच षड्यंत्र था। इस तरह के अलग अलग लोग, इतिहासकार लोग, अलग अलग ज्ञानी लोग अपना ओपिनियन दे रहे थे। तो साथियों इसमें कह रहा है कौन सा सही नहीं है, ये आपसे पूछ रहा है। तो साथियों जो आउट्रम थे ये ये कह रहे थे अंग्रेजों को भारत से उखाड़ फेंकने का मुस्लिम षड्यंत्र था। तो यस, ये बात आउट्रम ने कही थी। कार्ल मार्क्स ने ये बात क्या कहा था? कार्ल मार्क्स ने कहा था कि अंग्रेजों द्वारा पूर्व में ही प्रारंभ सामाजिक प्रगति का विस्तार था, यानी जो अंग्रेजों ने अपना पहले पुराना कर्मकांड किया है उसी का ये नतीजा है। तो ये ये भी बात सही है, लेकिन हमसे गलत पूछ रहा है, तो गलत साथियों यहाँ पर ये है सी वाला। क्यों गलत है? जो आर होम्स हैं, आर होम्स ये ईसाई धर्म के खिलाफ युद्ध नहीं बताए थे। आर होम्स ने साथियों ये कहा था यह सभ्यता और बर्बरता का संघर्ष है, सभ्यता और बर्बरता के बारे में उन्होंने बताया था, सभ्यता और बर्बरता के बारे में। तो ये तो गलत हो गया, यही गलत ही हमारा उत्तर होगा, सी वाला हमारा उत्तर होगा। और ये जो बेंजामिन डिजराइली लिखे हैं तो ये भी जो है यही कहे हैं, ये इनका भी सही है, तो ये गलत हो गया, तो इसका मतलब और सही ही है। आगे देखते हैं हम लोग 19 में, तो 19 वाले में हमें क्या पूछ रहा है, कथनों पर विचार कीजिए इन दोनों कथनों पर और सही उत्तर दीजिए। तो British committee of Indian National Congress की स्थापना अठारह में ब्रिटेन में की गई थी। तो साथियों यस, ये बात बिल्कुल सही है, British committee of the Indian National Congress की स्थापना, और इसका उद्देश्य ब्रिटेन में जनता को भारतीय मुद्दों के बारे में जागरूक करना। यस, दोनों बातें सही हैं, तो हमारा डी हो जा, सी हो जाएगा उत्तर। आगे देखते हैं हम लोग 20 में, तो इसमें कह रहा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस इंडियन नेशनल कांग्रेस का निम्नलिखित में से किस संगठन के साथ विलय हो गया था? तो साथियों यही जो है ईस्ट इंडिया एसोसिएशन, इसका विलय जो है बाद में कांग्रेस से जस्ट पहले इसका स्थापना हुआ था, लेकिन कुछ ही समय बाद जो है इसका विलय जो है ये कर दिया गया ईस्ट इंडिया एसोसिएशन का जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस में। बहुत अच्छा है साथियों, आगे हम लोग देखते हैं अब जो हमारा ये, अगर हाँ ये भी अच्छा आपसे पूछ सकता है, सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने इसकी स्थापना किया था, सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने ईस्ट इंडिया एसोसिएशन का। आगे देखते हैं हम लोग 21 में, तो 21 में साथियों फिर वही क्रम वाला चीज दे दिया है हमें सजाने के लिए, बंगाल विभाजन, सूरत विभाजन, ये चार घटनाएं और उनको कालक्रम में हमें सजाना है। तो फिर वही बात, बंगाल विभाजन कब हुआ? 1905 में हुआ था। सूरत का विभाजन साथियों दो साल बाद इसके पांच में बंगाल विभाजन हुआ, छह में मुस्लिम लीग पार्टी बनी और सात में कांग्रेस नरम दल और गरम दल में विभाजित हो गई, झगड़ा हो गया कुछ लोग नरम दल वाले गरम दल वाले में। और बंगाल विभाजन के विरुद्ध बहिष्कार प्रस्ताव जो हुआ था साथियों, बंगाल विभाजन के विरुद्ध जो प्रस्ताव हुआ था बहिष्कार प्रस्ताव, तो वो अगस्त में हुआ था, बंगाल विभाजन के बाद ही हुआ होगा थोड़ा टाइम के बाद, तो अगस्त 1905 में हुआ था, 1905 में ही हुआ था, लेकिन थोड़ा सा ये इस वाले से थोड़ा सा एक्स्ट्रा समय। और दादा भाई नौरोजी की घोषणा कांग्रेस का लक्ष्य स्वराज है, तो ये कब किया गया था? तो साथियों 1906 में।
1906 में जो दादा भाई नौरोजी अध्यक्षता किए थे कांग्रेस की, वही उसमें घोषणा किए थे। तो ये चारों चीजें मैंने आपके सामने रख दी। अब आप लोगों को बताना है सबसे पहले घटना इसमें कौन हुई होगी। तो सबसे पहले साथियों यहाँ पर लग रहा है ये बंगाल विभाजन वाला हुआ होगा 1905 वाला। तो सबसे पहले एक होना चाहिए, तो कहीं एक नहीं है साथियों, तो एक कहाँ पर है? तो हमें जो है ये तीन बंगाल विभाजन के विरुद्ध, सॉरी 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 मैंने गलत कर दिया। यहाँ पर साथियों पहले बंगाल विभाजन के विरुद्ध बहिष्कार प्रस्ताव, तो हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 21 वाले में, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है ये। इसमें आपको चार घटनाओं के नाम दिया है, इन्हीं घटनाओं पर आप अच्छे से पढ़कर समझकर और अपने कालक्रम में ऑर्डर में सजा देना है। तो आप लोगों को बहुत ही अच्छे से मालूम है साथियों, क्या मालूम है कि बंगाल विभाजन जो हुआ था वो लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में 1905 में हुआ था, और ये बंगाल विभाजन होने से पहले इसका अंग्रेजों ने जो है इसका विभाजन के विरुद्ध प्रस्ताव पर, यानी जैसे विभाजन करने का वो लाया था तो उसके विरुद्ध प्रस्ताव पारित हुआ था। तो यानी 1905 में ही हुआ था, इसके थोड़ा सा पहले हुआ था, अगस्त में हुआ था। तो ये हो गया, यानी ये वाला थोड़ा सा पहले और ये प्लस वाला जो थोड़ा सा बाद में हुआ था। और सूरत विभाजन, कांग्रेस के नरम दल और गरम दल में झगड़ा हो जाने के कारण कांग्रेस दो फाड़ में विभाजित हो गई 1907 में, क्योंकि 1905 में बंगाल विभाजन हुआ, छह में मुस्लिम लीग पार्टी बनी और सात में कांग्रेस का विभाजन होता है। और दादा भाई नौरोजी ने घोषणा किया, क्योंकि 1906 में कांग्रेस की अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने किया था, तो वही ने घोषणा किया था कांग्रेस का लक्ष्य स्वराज है। तो यहाँ पर साथियों सबसे पहली घटना कौन हुई होगी, आप थोड़ा सा देखिए, ये हुई होगी जिसमें प्लस नहीं है। तो ये प्रस्ताव पारित हुआ, फिर बंगाल का विभाजन हुआ, यानी तीन फिर एक, तीन एक सबसे पहले कहाँ है, तो यहाँ है, यही होगा उत्तर। और अंत में दो वाला होना चाहिए, ये जो बंगाल विभाजन सात में है, ये ये सूरत विभाजन, तो यही आपका बी उत्तर होगा। बहुत अच्छा। तो हम लोग क्वेश्चन नंबर 22 में देखते हैं, ये 22 वाले में आपसे क्या पूछा जा रहा है यहाँ पर। तो प्रार्थना समाज, प्रार्थना समाज ने सामाजिक जागरूकता के लिए कौन सा समाचार पत्र शुरू किया था प्रार्थना समाज ने? तो आप लोग मालूम है प्रार्थना समाज हिंदू धर्म के भीतर एक सुधार आंदोलन था और इसकी स्थापना अठारह सौ सड़सठ में हुई थी साथियों, अठारह सौ सड़सठ में इसकी स्थापना हुई थी। और ये मतलब एक पादुरंग, आत्माराम पांडुरंग नाम था, तो वही इसके संस्थापक में अग्रिम भूमिका में थे। तो इसने कौन सी समाचार पत्र की शुरुआत की थी ये आपसे पूछ रहा है, तो सुबोध पत्रिका विकल्प नंबर सी हो जाएगा।
आगे हम लोग देखें साथियों, यह हैदर अली का बेटा टीपू, टीपू सुल्तान, इसकी मृत्यु के बारे बाद मैसूर राज्य में क्या परिवर्तन हुआ उसके संबंध में बताना है। तो क्या क्या उसकी मृत्यु के बाद हुआ, तो इसकी मृत्यु जानते हैं आप लोग, सत्रह सौ उन्यानवे में टीपू सुल्तान मारा गया, जो आंग्ल मैसूर युद्ध के चौथे युद्ध में। तो ये है, और इसमें कौन सा परिवर्तन हुआ था ये बताना है इन तीनों कथनों को पढ़कर यहाँ पर जो है। तो यहाँ पर साथियों मैसूर का नया राज्य कृष्ण राज तृतीय को सौंप दिया गया, जिन्हें सहायक संधि स्वीकार कर ली। यस, यही बात है, कृष्णराज ने जो जिनको दिया गया सत्ता वो अंग्रेजों के अंडर में थे। विलियम बेंटिक ने 1831 में कुशासन के आधार पर मैसूर पर अधिकार कर लिया था। यस, लॉर्ड रिपन ने अठारह सौ इक्यानवे उसके शासक को बहाल कर दिया था। तीनों बातें सही हैं, डी हमारा उत्तर हो जाएगा। आगे देखते हैं हम लोग साथियों, इल्बर्ट बिल विवाद के बारे में अभी मैं आपसे चर्चा किया था कि लॉर्ड रिपन लेकर आया था, कह रहा था कि भाई जैसे भारतीय जज भी अंग्रेजी लोगों को सुनवाई कर सकते हैं, उनको सजा दे सकते हैं, तो इसके लिए अंग्रेजों विरोध किए, बोले कि भारतीय काले हमारा हमको सजा देंगे, हम इनसे अपना न्याय नहीं करवाएंगे, हमारा न्याय यूरोपीय जज करेंगे। तो यही था यहाँ इल्बर्ट बिल विवाद के बारे में कौन सा कथन सही है, सही पूछ रहा है, याद रखिएगा। तो कौन सा कथन सही है साथियों, आप लोग मालूम है इसमें प्रस्ताव पारित किया गया कि भारतीय मजिस्ट्रेट यूरोपीय लोगों पर आपराधिक मामलों में मुकदमा चलाएंगे। यस, तो साथियों यही बात सही है, यहाँ पर जो है ये बात सही है, तो विकल्प नंबर ए ही सही हो जाएगा अपना, 24 का ए। आगे देखते हैं हम लोग 25 का। तो 25 वाले में क्या पूछ रहे हैं आपसे, एक तरफ आपको संधि दिया गया है और दूसरी तरफ संबंधित देश का नाम क्या है, तो संधि संबंधित देश कौन सा है। तो साथियों जो पेरिस की संधि यहां पर हुई थी, पेरिस की संधि 3 दिसंबर सत्रह सौ तिरासी को अमेरिका और ब्रिटिश प्रतिनिधियों के बीच हुआ था, तो ये अमेरिका हो जाएगा यहाँ पर, तो ए वाला तो सही है, पेरिस की संधि अमेरिका से साथ हुआ था। और साथियों यहाँ पर जो है गंडमक की संधि यह अफगानिस्तान से संबंधित है, तो नहीं अफगानिस्तान से संबंधित नहीं है, यह जो है हमारा आ, ये इससे संबंधित है हमारा, ये, ये वाला होना चाहिए, गंडमक की संधि अफगानिस्तान से ही है, ये है, ये ही वाला है, अफगानिस्तान से ही है। और सुगलू, सुगौली की संधि साथियों यह नेपाल से संबंधित है और यांदबू की संधि यह बर्मा से है, यानी ये दोनों गलत हो गया, केवल एक और ये सही है, तो आपका उत्तर ए हो जाएगा। बहुत अच्छा, आगे चलते हैं हम लोग, देखते हैं हमारा क्या है 26 में, इसमें भी थोड़ा सा नीचे दे दिया है, अब हमको थोड़ा सा यहाँ देखना पड़ेगा, मिलाना पड़ेगा साथियों, क्योंकि क्वेश्चन को छोटा करना पड़ेगा, इसमें थोड़ा सा मिसप्रिंटिंग कर दिया है। तो हम लोग देखते हैं क्या है यहाँ पर।
एक तरफ हमें कुछ विद्रोह दिए गए हैं और दूसरी तरफ कुछ वर्ष दिए गए हैं। कौन सा विद्रोह किस वर्ष में हुआ था उसे हमें अच्छे से सजाना, मिलाकर सेट में बताना है। अहोम विद्रोह जो है साथियों, अहोम विद्रोह साथियों ये असम में हुआ था, असम के गोमधर में 1828 में। तो ये आ जाएगा आपका अहोम विद्रोह चौथे पर आ जाएगा, यानी ए चार पर होना चाहिए। तो ए चार पर कहाँ है? केवल बी में है, ऐसा दिखाई दे रहा है। तो हमें एक ही नॉलेज से हमें उत्तर मिल गया कि हाँ जो है हमारा उत्तर जो है ये बी होना चाहिए। अब हमें कोई पढ़ने की जरूरत नहीं, हमारा सारा समय बचाकर हम निकल सकते हैं। अगर आप मिलाना चाहे तो मिला लें, बी को तीसरे से मिला लें, बी को तीसरे से मिला लें, सी को दूसरे से मिला लें, सी को दूसरे से मिला लें और पाइका विद्रोह को ये सत्रह वाले से मिला लें पहले से। बहुत अच्छा, आगे चलते हैं हम लोग देखते हैं क्या है हमारा सत्ताईस में उत्तर। ये सत्ताईस में साथियों ये खिलाफत आंदोलन है। ये जो जो ये जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था उसके पहले आया था ये 1919 में ही। वहां तुर्की में जो मुसलमानों का पद खलीफा का होता था, जिसे मुसलमानों का एक तरह से आस्था का विषय था वो खलीफा वाला पद, तो अंग्रेजों ने उसको समाप्त कर दिया था। उसी के लिए पूरे विश्व के जो है मुसलमान विरोध कर रहे थे। तो गांधी जी ने भी कहा भाई हम मुसलमानों का साथ दे देंगे उनके आंदोलन में, तो हमारा जो है हम असहयोग आंदोलन चलाने वाले तो मुसलमान हमारा भी साथ देंगे। तो एक तरह से हिंदू मुस्लिम एकता की बात था ये आंदोलन। तो इसमें कह रहा है खिलाफत आंदोलन से प्रत्यक्ष संबंधित नेता कौन नहीं थे? तो साथियों मोहम्मद अली ये जो थे, मतलब पता नहीं। अब ये देखिए यहाँ मोहम्मद अली, हसरत मोहानी, मौलाना शौकत अली, मोहम्मद इकबाल, ये चार नाम आपको दिए गए हैं। तो इनमें से मोहम्मद इकबाल नहीं थे, जबकि ये तीनों मोहम्मद अली, हसरत मोहानी, शौकत अली, तो ये अली बंधु कहा जाता था ये मोहम्मद अली और शौकत अली को। ये अली बंधु थे और हसरत मोहानी भी थे, तीनों थे, जबकि ये नहीं थे। विकल्प नंबर डी आपका उत्तर हो जाएगा। ये देखें हम लोग 28 में, निम्नलिखित में से किस संधि ने द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध का प्रसार प्रशस्त किया? तो आंग्ल मराठा युद्ध जो हुआ था साथियों, अंग्रेजों और मराठों के बीच ये युद्ध हुआ था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है मराठा टॉपिक। तो इसमें बेसिन की संधि हुई थी, दूसरे आंग्ल मराठा के दूसरे युद्ध में बेसिन की संधि हुई थी। तो जो है यही हुआ था, यहाँ ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। उनतीस में क्या है, निम्नलिखित में से किसे प्राउड रिजर्व की नीति की, निम्नलिखित में से किसने प्राउड रिजर्व की नीति लागू की? तो प्राउड प्राउड रिजर्व की नीति किसने लागू किया था? तो लॉर्ड लिटन ने किया था। यही लॉर्ड लिटन है साथियों जो पत्र जो जो है देसी समाचार पत्र अधिनियम लाया था कि अब सारे समाचार पत्र जो है अठहत्तर में लाया था ये।
छिहत्तर में कि अब समाचार पत्र देसी भाषा में नहीं छपेंगे, सिर्फ अंग्रेजी में छपेंगे। तो इसको याद दिला दिया, इतना खूंखार आदमी था। तो प्राउड रिजर्व यही लेकर आया था, विकल्प नंबर डी। तो प्राउड रिजर्व की नीति शुरू किया, जिसका उद्देश्य क्या था कि वैज्ञानिक सीमाएं निर्धारित करना और प्रभाव क्षेत्र की सुरक्षा करना, यही था इसका थोड़ा। आगे देखते हैं हम लोग, ये देखें हम लोग तीस में क्या कह रहा है। तीस में साथियों क्या कह रहा है, एक कथन दिया है आपको, कारण दिया है, आपको पढ़कर उत्तर देना है आपको, क्या है आपका उत्तर, क्या होना चाहिए। तो साथियों असहयोग आंदोलन के दौरान मोतीलाल नेहरू, सी आर दास, राजगोपालचारी, आसरफ अली जैसे कई वकीलों ने अपनी वकालत छोड़ दी थी। यस साथियों, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि गांधी जी ऐसा कहा कहे भी थे। कारण क्या था, क्यों छोड़े थे? आंदोलन ने विदेशी मानद की सरकारी, यानी जो विदेशियों के दम पर नौकरी कर रहे हैं उनकी उपाधियों को त्यागना था, महत्वपूर्ण विशेषता थी। तो यही सब बात थी साथियों, यहाँ पर ये दोनों सही है और इसका ये कारण भी है, तो विकल्प आपका बी हो जाएगा। बहुत अच्छा। आगे हम लोग इकतीस वाला देखते हैं। इकतीस में क्या बात कही गई है, निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले भारत के लिए संविधान बनाने का संविधान सभा का विचार रखा था? साथियों स्वराज पार्टी, विकल्प नंबर डी, वही जो चौरी चौरा कांड के बाद गांधी जी आंदोलन बंद कर देते हैं तो गुस्सा में आकर मोतीलाल नेहरू, सी आर दास नेहरू ने 1923 में पार्टी बनाते हैं। यही पार्टी सबसे पहले संविधान बनाने का प्रस्ताव विचार रखा था, तो डी हो जाएगा। आगे चले हम लोग बत्तीस में। बत्तीस में क्या है हमारा, बोस ने 1940 में रामगढ़ में एक समझौता विरोधी सम्मेलन बुलाया जो संयुक्त प्रयास था। किसका प्रयास था वो? तीन यहाँ पर नाम दिए गए हैं, तो किसका प्रयास था तो ये आपको बताना है। तो ये फॉरवर्ड ब्लॉक और किसान सभा का एक संयुक्त प्रयास था, यही दोनों का, इसका नहीं था एटक का। तो आपका उत्तर ए हो जाएगा केवल। बहुत अच्छा। आगे देख लें हम तैंतीस में, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। समाचार पत्र पत्रिका एक तरफ दिया है और दूसरी तरफ उसके संस्थापक का नाम दिया गया है, तो कौन सा सही सुमेलित है? नहीं है। तीन सही है, एक गलत है, उसी गलत वाले को हमें पकड़ना है। तो चले हम पकड़ते हैं, पकड़ने में हम लोग तेज तो है ही हैं। तो क्या है हमारा, ये हिंदू पैट्रियाट गिरीश चंद्र घोष, यस सही बात है, ये हिंदू पैट्रियाट के संस्थापक गिरीश चंद्र बोस हैं, ये सही है। और बंग दर्शन जो है साथियों, ये दयाल सिंह मजीठिया नहीं है, ये गलत हो गया। बंग दर्शन का नाम में ही है बंग, तो ये बंकिम चंद्र चटर्जी, बंकिम चंद्र चटर्जी, तो ये है, ये मजीठिया नहीं थे। तो यही विकल्प आपका उत्तर होगा, क्योंकि यही गलत है और बाकी सब सही हैं। भारतीय समाज शास्त्री ये श्यामजी कृष्ण वर्मा और परिदशक बिपिन चंद्रा, तो आपका उत्तर बी हो जाएगा, यही गलत था।
तो चौंतीस में हम लोग देखते हैं क्या है चौंतीस वाले में। कथन कारण का सवाल बहुत अच्छा, बहुत सरल होते हैं कथन कारण के सवाल। कथन हो गया, कारण हो गया। तो गांधी जी ने भारतीय लोगों से 6 अप्रैल 1919 को रॉलेट एक्ट के विरोध में हिंसा दिवस के रूप में मनाने का आह्वान किया था। तो साथियों क्या ये गलत है कि सही है? तो साथियों ये बात तो जो है सही है, गांधी जी ने ऐसा किया क्योंकि उसमें इतने लोगों की हत्या हुई थी निर्मम तरीके से। और कारण क्या था, इस एक्ट ने व्यक्तिगत की स्वतंत्रता जैसे मौलिक अधिकार पर अंकुश लगाया था। यानी जो रॉलेट एक्ट था, क्या था रॉलेट एक्ट? तो रॉलेट एक्ट जो था साथियों, इसमें कह रहा था कि किसी को भी शंका के आधार पर जेल में अनलिमिटेड समय के लिए डाल देना। ऐसा अगर होता तो जितने भी लोग क्रांतिकारी आंदोलन कर रहे थे सबको जेल में डाल देते, तो इसीलिए लगाया गया था वो, तो जिसका लोग विरोध कर रहे थे, जिसके कारण जलियांवाला बाग हत्याकांड का अंजाम वो लोग दिए। तो यहाँ पर दोनों सही हैं, ए और आर दोनों सत्य हैं, आर ए का सही स्पष्टीकरण भी है। तो आपका हो जाएगा बी हो जाएगा यही वाला अच्छा है। चलिए हम लोग देखते हैं पैंतीस में। तो पैंतीस वाले में क्या है आपका, निम्नलिखित में से कौन सितंबर 1928 में स्थापित हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक आर्मी के संस्थापक सदस्य थे? तो साथियों आप लोग जानते हैं, पहले तो हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन था। 1925 में जब ट्रेन काकोरी कांड ये लोग अंजाम दिए तो कुछ लोग जेल चले गए, चंद्रशेखर भाग गए, तो ये मामला जो है ये भंग हो गया, ये जो संगठन था। तो बाद में चंद्रशेखर के नेतृत्व में 1928 में एक अलग से नया संगठन इसी में करके बना, तो उसका नाम था हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन। ये हरा था और ये हसरा बना। तो यही हसरा के ये सदस्य संस्थापक सदस्य की बात कर रहा है। तो संस्थापक सदस्य यानी जब उसका स्थापना हो रही थी तो उसमें सदस्यता कौन कौन थे उस समय, तो यही बात आपसे पूछ रहे हैं। तो साथियों इसमें भगत सिंह थे, जोगेश चंद्र चटर्जी थे, और इनका पहला लक्ष्य रखा गया कि लाला लाजपत राय की हत्या करने वाला जो सैंडर्स था उसकी हत्या करना। तो यही वाला ए सही है, इसमें आपका ए हो जाएगा, पैंतीस का ए। हम लोग अब छत्तीस वाला देखते हैं। इसमें क्या है, फॉरवर्ड ब्लॉक जिसे बोस जी ने बनाया था, सुभाष चंद्र बोस। तो फॉरवर्ड ब्लॉक का संबंध क्या है, इन दोनों पढ़कर आप सही से विचार कीजिए। तो साथियों इसकी स्थापना सुभाष चंद्र बोस द्वारा कांग्रेस के भीतर एक नई पार्टी के रूप में शुरू की गई थी। तो साथियों ये आपसे पहला कथन दिया है, तो ये बात बिल्कुल सही है, सुभाष चंद्र बोस जी ने कांग्रेस के अंदर ही रहकर ये बनाया था। तो ये है क्या, दूसरा क्या है, इसके निर्माण के परिणाम स्वरूप सुभाष चंद्र बोस को तीन वर्ष के लिए कांग्रेस में कोई पद धारण करने पर प्रतिबंध लगा दिया था। कांग्रेस ने ऐसा किया भी था साथियों। तो ये दोनों भी था, ये उनतालीस में हुआ था ये।
ये उन्नीस सौ उनतालीस में ये मामला आया था जो त्रिपुरा संकट के बाद जो है। तो ये दोनों कथन सही है हमारे। आगे चलते हम लोग देखते हैं। तो सैंतीस में क्या है, निम्नलिखित कथनों में से कौन उन्नीस सौ सैंतीस के प्रांतीय चुनाव के संदर्भ में सही, जो उन्नीस सौ सैंतीस का पहला प्रांतीय चुनाव हुआ था उसके संदर्भ में क्या सही है, उसी सही को आपको पकड़ना है साथियों। तो क्या है यहाँ पर आप लोग को मालूम है कि साइमन कमीशन का आदेशानुसार उन्नीस सौ आदेशानुसार ब्रिटिश भारत में वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में प्रांतीय चुनाव आयोजित कराए गए थे। तो नहीं साथियों, साइमन कमीशन के हिसाब से नहीं, ये तो उसी समय मामला गड़बड़ा गया था जो दंगा हो गया, तो ये नहीं होगा। यह चुनाव सीमित वयस्क मताधिकार पर आधारित था। यह साथियों, जो सबको मत देने का अधिकार नहीं था, सीमित मताधिकार था, जो जितना टैक्स देता था, जो जिसके पास जितनी संपत्ति है उसी के आधार पर वोट देने का अधिकार दिया गया था। तो यही यही बात सही है, ये तो क्लियर हो गया, यही सही है और बाकी ये सब गलत हैं जो है। तो आगे देखते हैं हम लोग क्या है हमारा क्वेश्चन नंबर अड़तीस में। देखिए अड़तीस में क्या है, इंडियन नेशनल लिबरल एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? तो साथियों सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने, विकल्प नंबर सी हो जाएगा। उन्नीस सौ जो है अठारह में मॉन्टेग्यू जो रिपोर्ट आई थी साथियों, आप लोग को मालूम है, तो वो उसी के कारण कांग्रेस का विभाजन हुआ। तो हम लोग तो इसका उत्तर क्या हो गया, इंडियन नेशनल लिबरल एसोसिएशन की स्थापना सुरेंद्र नाथ बनर्जी। तो आगे देखते हैं हम लोग थर्टी नाइन में क्या है हमारा, थर्टी नाइन में क्या है, तो थर्टी नाइन के पास हम लोग चलते हैं। यहाँ क्या है, निम्नलिखित में से किसने भारत महिला परिषद की स्थापना की थी? तो भारत महिला परिषद की स्थापना साथियों रमाबाई रानाडे ने 1904 में किया था। विकल्प नंबर बी हो जाएगा 1904 में रमाबाई रानाडे ने। आगे देखते हैं हम लोग 40 में, निम्नलिखित में से, सॉरी 40 में क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किसे, किसने मासिक पत्रिका जिसका नाम था वितल विध्वंसक, तो मतलब ऐसी एक पत्रिका आती थी वितल विध्वंसक, एक मासिक पत्रिका थी, एक महीने पर आती थी, तो इसकी शुरुआत किसने किया था ये आपसे पूछ रहे हैं। तो साथियों जो इसकी शुरुआत किए थे वे गोपाल बाबा वालंकर ने किया था। ये जो है एक तरह से जो है एक मुस्लिम परिवार में जन्मे थे और लेकिन काफी इनकी विचारधारा हिंदू से, हिंदू मतलब विचारधाराओं से मिलती थी। तो विकल्प नंबर ए हो जाएगा। इकतालीस में देखते हैं क्या है, तो आगे हम लोग देखते हैं क्या है हमारा।
तो साथियों हम लोग इकतालीस सही है। इसमें क्या है साथियों, सैयद अहमद खान, सैयद अहमद खान के संबंध में कौन सा कथन सही है? आप लोग जानते हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो बनी है इस समय, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी एएमयू, वो उस इसी के ही संस्थापक यही हैं सर सैयद अहमद खान। ये कांग्रेस के बहुत बड़े विरोधी थे ये सैयद अहमद खान ये जो है। और जो दादा भाई नौरोजी ने जो कहा था अंग्रेज यहाँ से संपत्ति लूट कर ले जा रहे हैं, खास करके ये अंग्रेजों के बहुत बड़े हितैषी थे, अंग्रेजों का सपोर्ट करते थे। तो और इन्होंने जो है ये मतलब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो बनाई थी तो वो दूसरा नाम था Anglo university Muslim Anglo Oriental College नाम से था। तो वो 1920 में इसका नाम ये रख दिया गया अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। तो इसके संदर्भ में कौन सा कथन सही है ये बताना है हमें। तो आप लोग को मालूम है तो क्या करा है, 1978 इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल सदस्य बनने पर उनकी निष्ठा को देखते हुए अंग्रेजों ने उसे नाइटहुड से सम्मानित किया था। तो यह साथियों मैंने पहले बताया अंग्रेजों का बहुत बड़े ये चाटुकार थे और उन्होंने पर्दा, बहुप्रथा, पीरी या ये जो सब है उसका समर्थन किया। नहीं साथियों, ये सामाजिक रूप से तो काफी ज्यादा मतलब ये पश्चिमी शिक्षा का समर्थन करते थे, यानी साइंस जो भी पश्चिमी शिक्षा है उसका समर्थन करते थे। स्कूल बनाए हैं तो शिक्षित रह होंगे, जब शिक्षित थे तो इसका समर्थन कैसे कर सकते हैं? तो थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो पता चल जाएगा ये गलत है, ये केवल एक सही है। तो देखते हैं हम लोग बयालीस में, देवबंद आंदोलन या पंथ किसके संदर्भ में कौन सा सही है? तो साथियों देवबंद आंदोलन जो ये चला था उसके संदर्भ में कौन सा कथन सही है हमारा? तो आप लोग जानते हैं इसकी शुरुआत मोहम्मद बिन कासिम नानोतवी ने और रशीद अहमद गंगोही ने किया था। यस, देवबंद पंथ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गठन का स्वागत किया था। यस, दोनों बातें सही हैं। तो यहाँ पर हमारी जो है हो जाएगी, ये जो है ए हो जाएगा, दोनों बातें सही हैं। आगे हम लोग देखते हैं तिरालीस में साथियों क्या कहा जा रहा है हमसे, तिरालीस में क्या पूछा जा रहा है, 1907 में स्थापित, 1907 में स्थापित Indian Society of Oriental Art द्वारा की जाने वाली छात्रवृत्ति सर्वप्रथम किसे मिली थी? तो साथियों जो छात्रवृत्ति इसके माध्यम से जो मिली थी वो सर्वप्रथम नंदलाल बोस को मिला था। विकल्प नंबर बी हो जाएगा हमारा तिरा, तिरालीस में, चित्रकला के क्षेत्र में ये मिला था उन्हें, तो 1907 में। आगे देखते हैं हम लोग, देखें चौवालीस में क्या है, कथन कारण वाले सवाल हैं। तो एक में आपको कथन दिया है यहाँ पर, यहाँ पर आपको कथन दे दिया है, तो कथन पढ़ लीजिए, कारण पढ़ लीजिए, उत्तर दीजिए क्या है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नरमपंथी यह समझने में विफल रहे कि अंग्रेज द्वारा विधान परिषद में किए गए सुधारों का उद्देश्य नरमपंथियों को पुरस्कृत करने के बजाय गरमपंथियों को अलग थलग करना था। यस साथियों, बिल्कुल सही कह रहा है, कांग्रेस की यही चाल थी जो उसमें विभाजन का कारण बना मुस्लिमों की, मतलब अंग्रेजों की। तो ये जो है आपका, ये तो सही हो जाएगा, तो ये बातें बिल्कुल सही हैं। और दूसरा क्या कर रहा है कारण, चरमपंथी इस बात से अनभिज्ञ थे कि नरमपंथी अधिकाधिक दमन के विरुद्ध उसकी रक्षा की प्राथमिक पंक्ति के रूप में कार्य कर सकते हैं। नहीं साथियों, जो नरम गरम दल वाले थे, गरम दल वालों को पता था कि हाँ आगे इसका अंजाम बुरा होगा, ऐसा नहीं कि वो लोग अनभिज्ञ नहीं थे, तो ये वाला गलत हो जाएगा। तो ये आपकी जो है, तो साथियों हाँ अच्छा इसमें है अनभिज्ञ लिया है ना, तो सही है। तो ये बातें कारण भी आपका सही है, लेकिन इसका स्पष्टीकरण नहीं कर रहा है पहली वाली बात का, तो आपका उत्तर ए हो जाएगा ये वाला। तो 45 में आपका क्या है, उपर्युक्त दोनों कथनों में से कौन सा सही नहीं है। तो कौन सा सही नहीं है उसको आपको बताना है। चार चार विकल्पों में से एक गलत है, उसी गलत को पकड़ लेना है। तो साथियों आप लोग पर जब पढ़ोगे तो देखोगे ये तीनों जो है सही बातें लिखी गई हैं। सत्येंद्र सिन्हा 1909 में वायसराय कार्यकारिणी परिषद नियुक्त होने वाले पहले भारतीय थे। 1909 में जो मार्ले मिंटो सुधार आया था मुसलमानों को अलग निर्वाचन के लिए, वो प्रांतीय विधानों में निर्वाचन सदस्यों की संख्या में वृद्धि की गई। यस। अप्रैल 1906 में बारिंद्र कुमार घोष, भूपेंद्र नाथ दत्ता ने साप्ताहिक युगांतर की शुरुआत की, ये भी सही है। तो तीनों सही हैं, गलत यही है। तो बारदौली सत्याग्रह के कारण यूरोपीय नील बगान मालिकों द्वारा लागू की गई तिनकठिया प्रथा प्रणाली विरोध किया। नहीं साथियों, ये बारदोली प्रथा के कारण नहीं हुआ था साथियों। बारदोली तो वो सरदार वल्लभ भाई पटेल 1928 में किए थे, जिसके कारण उन्हें सरदार की उपाधि मिली थी। तो ये जो तिनकठिया वाला प्रथा था, तो ये चंपारण आंदोलन से संबंधित था, महात्मा गांधी वाला। आगे देखते हैं, डी आपका उत्तर हो जाएगा, यही यही गलत था तो यही उत्तर होगा। छियालीस में साथियों 1905 में 1905 में जो है जो है ये जो श्यामजी कृष्ण वर्मा थे, ये लंदन में एक सोसाइटी बनाए थे, उससे संबंधित यह है कि लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना किसने किया है, तो किसने किया था मैंने पहले बताया, ये श्यामजी कृष्ण वर्मा। आगे देखते हैं हम लोग, गदर पार्टी से संबंधित सवाल है। तो गदर पार्टी संबंधित क्या सवाल है साथियों, सैंतालीस वाले में हमारा, तो इसको थोड़ा सेट करते हैं हम लोग।
देखिए, गदर पार्टी का संबंध निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो निम्नलिखित कथनों पर विचार करके गदर पार्टी के बारे में हमें बताना है। तो इसका मुख्यालय वैंकूवर में था। वैंकूवर मतलब साथियों ये यूएस, कनाडा, यूएसए की बात कर रहा है। तो वैंकूवर में स्थित था। इसकी अन्य शाखाएं अमेरिकी तटीय और सुदूर पूर्व क्षेत्रों में था। यस, बिल्कुल सही है। तो ये है ये। और गदर का मतलब जिसे आप लोग जानते हैं, गदर का मतलब होता है विद्रोह, ये बात सही है। इसके सदस्यों का उद्देश्य भारत में विद्रोह की शुरुआत करना। 1924 में दो घटनाएं, एक कामागाटो मारू, कामागाटा मारू एक जहाज का नाम था, कामागारू, कामागाटा मारू घटना और प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत से इन्होंने अपने उद्देश्यों के लिए काफी प्रोत्साहित किया। दोनों बातें सही हैं साथियों, हमारा डी हो जाएगा उत्तर। आगे देखें 48 में हमें क्या पूछ रहे हैं। 48 में साथियों क्या पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से किसका संबंध 1915 की Berlin committee for Indian independence से नहीं था। तो किसका संबंध Berlin committee for Indian independence से, इंडिपेंडेंस से नहीं था, तो ये आपको बताना है 48 वाले में। तो आप लोग जानते हैं यहाँ जो कथन दिया है इनमें गुरुबख्श सिंह ढिल्लो वो उसमें नहीं थे, बाकी वीरेंद्र नाथ चट्टोपाध्याय, ये भूपेंद्र दत्ता, लाला हरदयाल, वो जो लाल किला मुकदमा चलाया गया था गुरुबख्श सिंह ढिल्लो उससे संबंधित हैं। तो यही डी वाला आपका उत्तर हो जाएगा। आगे देखते हैं हम लोग उनचास में। तो उनचास वाले में आपसे फिर पूछ रहा है कौन सा कथन सही नहीं है। तो जो सही नहीं है उसी को पकड़िए आप, जो है जो सही नहीं है, जो गलत है। तो साथियों यहाँ पर आप लोग देखते हैं, अगर पढ़ेंगे आप तो यहाँ देखेंगे चौथे वाले में, डी वाले में 1961 के भारतीय परिषद अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश अधीन भारत के कार्यकारी विधायी कार्यों को अलग कर दिया गया। तो साथियों ये इसके परिप्रेक्ष्य में गलत है, जबकि यह जो है सही है, क्योंकि 1861 में वो नहीं किया गया था साथियों, वो 1861 नहीं सत्रह सौ तिरानवे वाले चार्टर अधिनियम से साथ संबंधित। तो यहाँ इकसठ नहीं होगा, सत्रह सौ तिरानवे वाले में। आगे देखते हैं पचास वाले में, कारावास में डाले जाने वाले पहले भारतीय पत्रकार कौन थे? तो जेल में डाले जाने वाले, मतलब भेजे जाने वाले भारतीय पत्रकार कौन थे? यहाँ पर जो है चार नाम दिया गया है साथियों। तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी, विकल्प नंबर बी हो जाएगा। सुरेंद्र नाथ बनर्जी ये कारावास में जाने वाले पहले भारतीय थे। इनका कारण ये था साथियों, बनर्जी ने बंगालियों की धार्मिक भावनाओं के प्रति असंवेदनशील होने के लिए एक मतलब क्रांतिकारी टाइप का लेख लिख दिया था, न्यायालय के एक न्यायाधीश की आलोचना कर दी थी, मतलब जज की, उसके लिए।
बुर्जहोम पुरातत्व स्थल से नवपाषाण युग के अस्थि निर्मित औजारों की जानकारी मिलती है, यह स्थल कहाँ है? तो साथियों यह बुर्जहोम जहां से यह पुरातात्विक स्थल है, ये बुर्जहोम जो लिखा है यह पुरातात्विक स्थल है जहां से नवपाषाण युग की अस्थियों यानी हड्डियों के औजार मिले हैं। तो यह कहाँ है, उस स्पेसिफिक जगह का नाम पूछ रहा है। तो साथियों कहाँ हो सकता है? वही जम्मू कश्मीर में, विकल्प नंबर सी हो जाएगा। चारों वेदों में सबसे लघु वेद कौन सा है, यानी सबसे छोटा वेद? सबसे पुराना पूछे तो ऋग्वेद हो जाएगा साथियों, और इसमें सबसे लघु वेद पूछ रहा है, सबसे लघु सामवेद, जिसमें सारे गामा पाधानी वाला मैटर है, गायन से संबंधित है, और इसके जो है मतलब इसके मंत्रों को उच्चारण करने वालों को उद्गाता कहते हैं, ये सब आपको पता होगा। आगे देखते हैं हम लोग यहाँ से अब आपको पचास प्रश्न के बाद आपको अब जो है ये अब प्राचीन इतिहास से प्रश्न आपको मिलने लगे हैं। तो किस अधिनियम, किस पाषाणकालीन युग के लोगों की चित्रकला से सबसे अधिक रुचि थी? किस पाषाण युगीन कालीन, मतलब ऐसे पाषाण युग जो अलग अलग भागों में बांटा गया है, तो किस युग के लोगों को चित्र बहुत ज्यादा पसंद था, तो उसको बताना है। साथियों किसमें पसंद रहा होगा, आप सुनिए जरा, थोड़ा सा इसको दिमाग लगाएंगे तो क्या मध्य पाषाण, पूरा पाषाण काल वाले इनको क्या मालूम रहा होगा चित्र के बारे में? तो मध्यकाल वालों को ये ऐसा था रुचि। अब देखें हम लोग, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को निम्नलिखित में से किसके विषय में जानकारी नहीं थी? तो किसके विषय में जानकारी नहीं थी सिंधु सभ्यता के लोगों के बारे में? तो जो किस जानवर के बारे में यहाँ पर जो है चार नाम दिए गए हैं, तो उन्हें शेर के बारे में, सिंह के बारे में जानकारी नहीं थी, जबकि सबसे पहले कुत्ता उन्होंने पाला, बिल्ली, गधा, ऊंट, ये सब था, ये डी नहीं है। पचपन में सिंधु घाटी सभ्यता के विषय में निम्नलिखित में से कौन से कथन युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा कथन युग्म सही सुमेलित नहीं है उसे बताना है। तो साथियों आप लोग को मालूम है जो सिंधु घाटी सभ्यता है, जैसे मान लीजिए पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, जो सबसे उत्तर में है वो जम्मू कश्मीर में मांडा में है सबसे उत्तरी, यस ये बात सही है। और सबसे दक्षिणी यहाँ दैमाबाद महाराष्ट्र में है, ये ये भी सही है। और सबसे पूरब में जो है वो आलमगीरपुर हिंडन नदी के तट पर, ये भी सही है। तो सबसे पूर्वी आलमगीर और सबसे पश्चिमी सुरकोटदा दे दिया है। तो यहाँ पर जो दे दिया है यह कौन सा होना चाहिए, ये सुरकोटदा। तो सबसे पश्चिमी ये सुरकोटदा यही नहीं होगा, सुरकोटदा नहीं था साथियों, ये विकल्प आपका सी यही उत्तर होगा। सुरकोटदा यहाँ पर नहीं था, यहाँ पर सबसे पश्चिमी जो था साथियों सुतका गेंडोर था, इसी से संबंधित नाम है, लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, मैं भी हो गया। सुतका गेंडोर, आगे देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर कौन सा लोथल से संबंधित सही नहीं है? लोथल से संबंधित सही नहीं है, तो क्या सही नहीं है साथियों? कह रहा है यह एक प्राकृतिक बंदरगाह था, नहीं साथियों यह एक कृत्रिम बंदरगाह था, तो सीधा सीधा गलत दिया है, हमने पकड़ लिया, यही सही है। आगे हम लोग देखते हैं, पाटलिपुत्र में एक किलो का एक किले का निर्माण किसने करवाया था? तो पाटलिपुत्र में जो किले का निर्माण हुआ था साथियों वह किसने करवाया था? तो ये करवाया था साथियों ये जो है अजातशत्रु और मान लीजिए ये उदायन, तो किसने करवाया रहा होगा? ये अजातशत्रु ने करवाया था, ये बी वाला होना चाहिए उत्तर। आगे देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित कथनों में से कौन तोलकाप्पियम के संबंध में सही नहीं है? तोलकाप्पियम के संदर्भ में कौन सा सही नहीं है? तोलकाप्पियम एक तमिल साहित्य है, आप लोग मालूम है सबसे बड़ा साहित्य है, तो ये वाली बात तो बिल्कुल सही हो जाएगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। इसकी रचना आदिगल ने की थी साथियों, गलत हो जाएगा, यही जो गलत है यही आपका उत्तर होगा। तो साथियों ये तोलकापियार नाम ही जैसे है तोलकाप्पियम, उसके रचनाकार भी उनका नाम तोलकापियार था, तो यही होगा। टीपी मैं लिख रहा हूं, समझ जाइएगा, तोलकापियार। आगे देखते हैं उनसठ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? तो जो सही नहीं है उसे बताना है हमें, कौन सा सही नहीं है। तो चांदी के सिक्कों को रूपक कहा जाता था, यह साथियों सीधी सी बात है, बिल्कुल सही है। गुप्त काल में चांदी के सिक्कों को रूपक के कहा, रुपयक या रूपक कहा जाता था, ये सही है, लेकिन हमें गलत को बताना है। सोने के सिक्कों को दीनार कहा जाता था, ये भी बात सही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। गुप्त काल के दौरान जारी किए गए सोने के सिक्कों की गुणवत्ता बहुत अच्छी थी, तो गुप्त काल के दौरान जो सोने के सिक्कों की, गुप्त काल में सोने के सिक्कों की गुणवत्ता बहुत अच्छी नहीं थी, तो ये वाला साथियों यहाँ पर गलत दे दिया है, तो सी वाला आपका गलत हो गया। गुप्तकालीन शासक अनुष्ठान का कार्य के पश्चात विशेष सिक्के जारी करते थे, ये भी सही है, गलत यही है। तो गुप्त काल प्रशासन में महादंडनायक किसे कहा जाता था? तो साथियों महादंडनायक सीधी सी बात है, दंड नाम इसमें है, तो जो दंड देने का काम करता है चीफ जस्टिस, विकल्प नंबर बी हो जाएगा। तो साथियों यहाँ पर हम लोगों ने साठ क्वेश्चन तक बहुत अच्छे से देख लिया। अब हम लोग इकसठ वाला देखते हैं। तो इकसठ इससे पहले साथियों समय बहुत लंबा ना हो जाए, कुछ मेरे मोबाइल चार्ज नहीं है, आप लोगों देख रहे होंगे, तो हम लोग इसको जो है मॉडर्न इंडिया तो सॉल्व कर लिए, अब ये हम लोग एंशियंट जो सॉल्व करने वाले हैं इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, पार्ट टू बनाएंगे, वहां से एंशियंट और जो है मेडिवल पूरा शुरू करेंगे। तो हम लोग इस वीडियो को यहीं रोक देते हैं और हम लोग बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम लोग पार्ट टू लाएंगे एक नए अंदाज में, बहुत ही बढ़िया तरीके से। तब तक हम लोग मिलते हैं, नमस्कार, धन्यवाद।